वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों इंडियन पॉलिटी के यानी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की सीरीज मैंने चलाई है, आर्टिकल 1 टू 4 मैं बता चुका हूं, अगर नहीं देखा देख लीजिए। ये आर्टिकल 5 से 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें, सबसे ज्यादा लोगों को कंफ्यूजन आर्टिकल 10 11 में रहती है, बहुत डिटेल में उसको समझा दिया है, कभी भूलेंगे नहीं आप, तो इसको पूरा देख डालिए। ऐसे ही आर्टिकल की सीरीज कंटिन्यू चाहते हैं तो मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल की सीरीज हम लोग कर रहे थे। आर्टिकल वन टू फोर में आपको समझा चुका था। आज देखेंगे सिटीजनशिप ऑफ इंडिया का इंपॉर्टेंट आर्टिकल, ठीक है। तो सिटीजनशिप ऑफ इंडिया सबसे पहले ध्यान करो, ये आर्टिकल पाँच से ग्यारह से डील करती है। किससे? आर्टिकल पाँच से ग्यारह पार्ट टू में दिया हुआ है, ठीक है। बहुत आसानी से समझाऊंगा, मज़ा आ जाएगी आपको, कभी भूलोगे नहीं, ठीक। तो आर्टिकल पाँच क्या कहता है भाई? आर्टिकल पाँच कहता है citizenship at the commencement of constitution, मतलब संविधान के प्रारंभ में नागरिकता कैसे दी जाएगी, ये आर्टिकल पाँच डिसाइड करता था, ठीक है। आर्टिकल पाँच क्या करता था? संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। अब इसमें तीन शर्तें रखी गई, ठीक है। तीन में से कोई शर्त पूरी होनी चाहिए, ठीक है। क्या थी आर्टिकल पाँच में तीन शर्तें? या तो भैया उसका जन्म भारत में हुआ हो, ठीक है, क्या करा गया, या तो आपका भारत में जन्म हुआ हो। अब देखो भारत में तो जन्म बहुत लोगों का होगा, उस टाइम तो बहुत सारे अंग्रेज भी थे, तो जि, जिनका भी जन्म वहाँ से होगा क्या वो भारत के सिटीजन बन जाएंगे? बिल्कुल, ये कर दिया गया। जिसका भी जन्म भारत में होगा, ठीक है, आज़ादी के टाइम, तो वो भारत का सिटीजन होगा। दूसरा, या तो उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो, ठीक है, उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो। अब मान लो ये वाला प्रोविजन बी वाला क्यों रखा गया, क्योंकि कारण ये था कि अब जैसे लाला हरदयाल वगैरह को पता होगा आपको, जो विदेशों में भी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट चला रहे थे, अब वो तो यार विदेश में है, ठीक है, अब उनके बच्चे अच्छे वहाँ अगर पैदा होंगे तो क्या उनको भारत की नागरिकता नहीं मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी, क्योंकि वो तो भारतीय है ना, इसलिए, ठीक है। ऐसे जो भी विदेशों में काम कर रहा था भारत के लिए, उसके भी बच्चों को भारत की नागरिकता मिलेगी अगर उसके पेरेंट कैसे हैं, इंडियन है, ठीक है। तो दो कंडीशन हुई, क्या, या तो उसका जन्म भारत में हो या उसके माता पिता का जन्म भारत में हो। तीसरी स्टेटमेंट रखी गई, संविधान लागू होने के पाँच साल पहले भारत में रहता हो, ठीक है। संविधान जब लागू हो उसके पाँच साल तक वो भारत में रहता हो। कितने साल तक? पाँच साल तक। तो आर्टिकल पाँच में आपने देखा तीन कंडीशन दी। क्या तीन कंडीशन हो गई? पहली हुई या तो भारत में जन्म लिया हो, दूसरी हुई या तो उसके माता पिता ने भारत में जन्म लिया हो, तीसरी हुई कि जब संविधान लागू हुआ, संविधान कब लागू हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, उसके पाँच साल पहले तक अगर भारत में रहते हो आप तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं आर्टिकल छः क्या कहता है। आर्टिकल छः बहुत सिंपल है। आर्टिकल छः कहता है person who have migrated to India from Pakistan, ठीक है। अब आर्टिकल छः सात का कोई मतलब नहीं बचता है, पाँच का भी, ठीक है, ये तब के टाइम के लिए ज़्यादा जरूरी था। आर्टिकल छः क्या कहता है?
पाक से भारत आए लोगों की नागरिकता। अब कई लोग ये नो ये पता चला कि यार इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन हो जाएगा, ठीक है, तो वो लोग पहले ही पाकिस्तान चले गए, पर बाद में इतना ज़्यादा आपने देखा वॉयलेंस हुआ ना, तो इन लोगों ने लगा यार इंडिया ही सही है, तो ये लोग वापस आने लग गए। अब इंडिया ऐसा तो करेगा नहीं कि जो चला गया तब उसको हम देंगे नहीं, ठीक है भाई, वो तो था हमारा भारतीय नागरिक, बेचारा भूल भटक गया था, चला गया, पर अब वो वापस आएगा। तो सरकार ने ये डेट रख दी थी, एक परमिट सिस्टम लॉन्च करा था सरकार ने 19 जुलाई 1948 को। अब जो भी पाकिस्तान से, पाकिस्तान से भारत आ गया 19 जुलाई 1948 से पहले, 19 जुलाई 48 से पहले, तो उसको तो तुरंत नागरिकता दे दी गई कि ठीक है भाई तुम आ गए आ जाओ। पर अगर इस डेट के बाद आएगा तो उसको छः महीने इंतजार करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कर दो, छः महीने के बाद तुम्हें मिल जाएगी, यहीं रहो भारत में, छः महीने का वेट करो, रजिस्ट्रेशन करके आपको सिटीजनशिप मिल जाएगी, ठीक है। तो छः क्या कहता था, पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता के बारे में क्या मिलेगी, ये परमिट सिस्टम याद रखो। अब देखते हैं आर्टिकल सात क्या कह रहा है। तो आर्टिकल सात क्या कह रहा है दोस्तों, आर्टिकल सात कह रहा है rights of citizenship of certain migrate to Pakistan. मतलब अब वो छह क्या कह रहा था, पाकिस्तान से जो भारत आ रहे थे, ठीक है, और सात क्या कह रहा है, भारत से पाकिस्तान गए लोगों की नागरिकता। अब कई लोग भारत से पाकिस्तान जा रहे थे पर बाद में वापस आएँगे, ठीक है, मतलब भारत से चले गए पाकिस्तान, बाद में वापस आएँगे। भारत से गए पाक के लिए क्या थी कि एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाक गया हो पर वापस आ जाए तो रजिस्ट्रेशन करना होगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि सात में क्या है, भारत से पाकिस्तान गया है, और छः में क्या था, पाकिस्तान से भारत आया, ठीक है। तो जब भारत से पाकिस्तान जाएगा एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद गया हो और वापस आ जाए तो भी उसको क्या करना पड़ता था, रजिस्ट्रेशन, और छः महीने तक रहे, छः महीने बाद मिल जाती थी दोस्तों। आर्टिकल आठ देखिए क्या कह रहा है, भारत के बाहर रह रहे बच्चे अगर उनके माता पिता भारतीय हैं। अब कई लोग क्या है भैया, भारत के बाहर पैदा हो गए, अगर उनके माता पिता भारत के हैं तो उनको भी सिटीजनशिप मिल जाएगी, ठीक है। अब जैसे जितने भी यार ये देख लो ना, डिप्लोमेट है, ठीक है, कोई राजदूत है, वो दूसरे देश में रहता है, अब उसके बच्चे हुए तो क्या उसको नागरिकता नहीं मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। तो आर्टिकल आठ में पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की बात करता है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन मतलब उसके माता पिता भारतीय हैं, वो दूसरे देश में है, ठीक है, तो उसको भी नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। जैसे ऋषि सुनक है, अभी इंग्लैंड की सिटीजनशिप है, अब वो चाहे भारत के सिटीजन बन सकते हैं पर उनको इंग्लैंड की छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। चलिए आर्टिकल नौ क्या कह रहा है, person voluntarily acquire citizenship of foreign country shall not to be a citizen. आसान भाषा में कहें तो विदेशी नागरिकता लेने पर भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी, भारत की नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी जैसे ही आप दूसरे देश की नागरिकता लेते हैं, मतलब नो ड्यूअल सिटीजनशिप, ठीक है। कहता है ड्यूअल सिटीजनशिप नहीं होगी भारत में, ये आर्टिकल नौ कहता है। आर्टिकल दस देख लेते हैं, आर्टिकल दस भी बहुत आसान है, continuation of rights of citizenship, continuation of right of citizenship मतलब आपकी नागरिकता बनी रहेगी जब तक आप कोई नागरिकता के नियम नहीं तोड़ते हैं। मान लीजिए आप भारत पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है, पाकिस्तान के साथ युद्ध करने लग गए हैं ना, भारत को धोखा दे रहे हैं, कोई राजद्रोह का काम करते हैं, देशद्रोह का काम करते हैं ना, मतलब कहने का पार्लियामेंट जो कानून बनाएगी नागरिकता का, अगर आप वो तोड़ते हैं कि आपकी नागरिकता इन कारणों से छीनी जाएगी, तो भैया आपकी नागरिकता छीनेगी, ऐसे नागरिकता नहीं छीन सकती। ये आर्टिकल 10 में लिखा है कि आपकी सिटीजनशिप बरकरार रहेगी जब तक आप कोई ऐसा काम नहीं करते जिससे नागरिकता छिनती है। और वो कानून बनाता कौन है? आर्टिकल 11 के तहत पार्लियामेंट ही बना सकती है नागरिकता से रिलेटेड कानून। और पार्लियामेंट में भी कौन? होम मिनिस्ट्री को अधिकार होता है, ठीक है। किसको अधिकार होता है? होम मिनिस्ट्री को, आर्टिकल 11 के तहत। और दोस्तों नागरिकता में छह बार संशोधन हो चुका है। कितनी बार? छह बार। उन्नीस सौ छियासी में, बानवे में, 2003 में, 2005, 15, 19, ठीक है। कौन कौन सा? छियासी, बानवे, तीन, पाँच, पंद्रह, उन्नीस, ठीक है। तो फटाक से कर लेते रिवीजन भैया। आर्टिकल पाँच क्या कह रहा है? आर्टिकल पाँच कह रहा है पाँच से ग्यारह सिटीजनशिप है। पाँच कहता है संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, तीन कंडीशन में कोई एक पूरी हो, उसका जन्म भारत में हुआ हो या उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो या संविधान लागू होने के पाँच साल पहले भारत में रहता हो। छह कहता था कि जब कोई पाकिस्तान से भारत आएगा, क्या कहता था? पाकिस्तान से भारत आएगा तो उसको 19 जुलाई 1948 से अगर पहले आ गया है तो रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा, नहीं तो इसके बाद आएगा तो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और छः महीने भारत में रहना पड़ेगा, ठीक है। आर्टिकल सात क्या कहता है? सात कह रहा था भारत से पाक गए लोगों की नागरिकता, ठीक है, भारत से पाकिस्तान जो गया है और एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान गया है अगर, और उसके बाद वापस आ जाए तो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक। आठ क्या कहता है? भारत के बाहर रह रहे बच्चे अगर उनके भारत माता पिता भारतीय हैं, ठीक है, यानी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की बात कर रहा है, जो भी विदेशों में रहते हैं उनके माता पिता अगर भारतीय हैं तो उनको नागरिकता मिल जाएगी, आठ कहता है, ठीक है। नौ कहता है विदेशी नागरिकता लेने पर आपकी सिटीजनशिप छिन जाएगी, मतलब नो ड्यूअल सिटीजनशिप। दस क्या कहता है कि नागरिकता आपकी बरकरार रहेगी जब तक आप कोई असंवैधानिक काम नहीं करते हैं, ऐसा कोई नागरिकता कानून नहीं तोड़ते हैं, जो कौन बनाता है? सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल 11 के तहत नागरिकता के कानून संसद बना सकती है और संसद में भी होम मिनिस्ट्री, ठीक है। तो ये थे आर्टिकल पाँच से ग्यारह दोस्तों। I hope आपको मजा आया होगा, समझ में आया। अगर वीडियो जारी रखना चाहते हो इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको राइट टू इक्वालिटी, सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल कवर करा दूंगा, सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल तक ही खुद को सीमित रख रहा हूँ। तो कैसा लगा ज़रा कमेंट में बताइए।